बच्चों, आप सभी का Manishometry पर स्वागत है। बच्चों, जितने बच्चे एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, बैंक की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट लेवल की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए टाइम एंड वर्क ये सबसे उपयोगी चैप्टर है और इससे क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। जैसे सीजीएल में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, हमने आपको कराए भी हैं और अभी जो क्वेश्चन हम कराने जा रहे हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए इस सेशन को ज्वाइन करिए और इसको शेयर भी करिए, अपने दोस्तों तक पहुँचाइए। आइए हम लोग बात करते हैं, ये क्वेश्चन 2023 में आया था सीजीएल में। 2023 में जब पूछा गया तो ये कॉन्सेप्ट क्या है इसका समझने की कोशिश करिएगा इसको। जैसे मान लो इसने कहा कि जो है एन प्लस एटीन व्यक्ति जिसमें से प्रत्येक हर दिन साढ़े सात घंटे काम करता है, 20 दिन में 48% कार्य पूरा कर सकते हैं। एन प्लस ट्वेल्व व्यक्ति शेष कार्य 30 दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि उनमें से प्रत्येक हर दिन 6.5 घंटे कार्य करता है तो एन का मान क्या होगा। तो आपने एक सूत्र याद किया होगा बहुत पहले क्लास सिक्स सेवन्थ में कि M one D one upon W one ये वाला बराबर M two D two upon W two, ये याद किया होगा। अच्छा, कभी-कभी पैसा दिया होता है बच्चों तो पैसे को भी नीचे ही मल्टीप्लाई करते हैं। मान लो शेयरिंग करना है, पैसे के हिस्से को बांटना है, तो हम क्या करेंगे, नीचे ही पैसा लिखा जाएगा। जहां कार्य होता है ऐसे याद रखा करो, जहां कार्य होता है वहीं पैसा होता है। कार्य कहाँ है, नीचे है, तो पैसा भी कहाँ रहेगा, नीचे रहेगा। वर्क नीचे रहेगा तो पैसा भी नीचे रहेगा, है ना। अब देखो, जैसे मान लो एम वन मतलब होता है जो काम करता है और डी का मतलब होता है समय कितना लगा। अच्छा, समय कभी-कभी देखा होगा कि, अ, मिनट भी होता है, आवर होते हैं, डेज होते हैं। तो आप क्या करो, उसका एक यूनिट रखा करो, या तो आवर में रखा करो या तो डेज में रखा करो। आप क्या करा करो, अगर आवर और डेज दोनों हैं तो टोटल आवर में कन्वर्ट कर दिया करो, सबसे आसान होता है, ठीक। अब इस चीज़ का दूसरा फॉर्मेट होता है कि हम इसको एम वन ऐसे लिख लें, डब्ल्यू वन यहाँ लिख दें और डी वन यहाँ लिख दें, और दोबारा हम एम टू कर दें और डब्ल्यू टू यहाँ कर दें। ऐसे भी इसको लिख सकते हो। लिखने का तरीका ऐसे भी होता है, इस तरह भी आप लिख सकते हो और इस तरह भी लिख सकते हो। ये आपने क्लास जो है सिक्स में मैंने अभी बताया, आपने पढ़ा होगा। ये तरीका थोड़ा आसान होता है पेपर के लिए। जैसे मान लो हम आपसे कहें कि यहाँ एन प्लस एट्टीन है, तो हमने एन प्लस एट्टीन यहाँ कर दिया, शुरू में एन प्लस एट्टीन यहाँ हो गया। साढ़े सात घंटे काम करता है, बीस दिन में फोर्टी एट परसेंट कार्य हुआ, यहाँ बीस दिन हुआ, फोर्टी एट परसेंट यहाँ लिखा, और दिन है, आवर भी दिया है तो सेवन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों? क्योंकि हम टोटल इसको आवर में कन्वर्ट कर लेंगे। हमने कहा ना दिन भी हो, ये 2023 का सीजीएल का सवाल है, एग्जैक्ट आप नेट पे सर्च कर लो, यही सेम सवाल है, एन प्लस एटीन और से सात पॉइंट पाँच, साढ़े सात घंटे बोला है, तो हम पूरा इसको आवर में कन्वर्ट कर लेंगे। उसके बाद हमसे बोला है एन प्लस ट्वेल्व, तो यहाँ लिखेंगे एन प्लस ट्वेल्व, कितना लिखेंगे देखो ध्यान से, एन प्लस ट्वेल्व लिखेंगे, और तीस दिन बोला है तो यहाँ तीस दिन कर लेंगे, इंटू हमसे आवर पूछा है, 6.5 आवर काम कर रहा है सभी लोग और 30 दिन में पूरा कर सकते हैं। कौन सा शेष कार्य? 48 ऊपर हो गया तो कितना बचा, बावन परसेंट नीचे बचा। अब इसको सॉल्व करोगे, जब इसको पूरा सॉल्व करोगे तो ये इस तरह इंटू होता है ऐसे, और फिर ये, और ये इस तरह। बहुत ध्यान से समझना, एक क्वेश्चन अच्छे से समझ लोगे तो सभी क्वेश्चन अच्छे से हो जाएंगे। यहाँ पर जो काम करेगा, यहाँ पर जो है वेरिएबल में दिया है एन प्लस एट्टीन और डेज और आवर को एक साथ कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ थर्टी है, सिक्स पॉइंट फाइव है ना, समझ में आ रहा होगा। इनको एक साथ कर लेंगे और वर्क जो होगा, जैसे 48% है तो 48% है तो बचा कितना, 52% बचा। इसलिए 52% हम कहाँ लिखेंगे, बीचों बीच में लिखेंगे, यहाँ पे कार्य बीच में होगा। अच्छा एक चीज़ और बताएं, जो ऊपर नीचे लिखे होते हैं आप इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, मतलब अगर ये और ये, या एक लाइन को दूसरी लाइन से भी काट सकते हो। जैसे इस लाइन का कोई नंबर है, आप इस लाइन दूसरी लाइन वाले नंबर से काट सकते हो। तो अब देखो फिर समझो जरा, अब जैसे हमने यहाँ जीरो जीरो काट दिया, ये पॉइंट पॉइंट काट दिया, पाँच से काटा तो ये पंद्रह आएगा, ये पाँच काटा तो तेरह आया, इतना कट गया। अब इसके बाद जो है इसमें देखो ये आपका जो है बावन है, पंद्रह है, इसमें क्या है तुम्हारा फोर्टी एट है, है ना। अब लिख लो तो एन प्लस एट्टीन जितना कम हो सके उतना कम कर लो यहीं पे, इंटू फिफ्टी टू इंटू ये पंद्रह दुना तीस आएगा, ये बराबर हो जाएगा एन प्लस ट्वेल्व, ये एन प्लस ट्वेल्व है, इंटू यहाँ सॉल्व करोगे तो फोर्टी एट हो जाएगा, इंटू ये थर्टी इंटू थ्री हो जाएगा थर्टी नाइन, इतना बन गया। अब तीन से इसको काट सकते हो, तीन से काटो तो यहाँ बन जाएगा थर्टीन, तेरह से काटो तो चार बार जाएगा, यहाँ भी दस है, दो से काटो तो पाँच जाएगा, ये दो से काटो तो चौबीस जाएगा, इतना बन जाएगा। और हल करोगे यहाँ पे चार पंचे बीस, बीस एन हो जाएगा, ये बीस एन प्लस अठारह दूनी छत्तीस, तीन सौ साठ हो जाएगा बराबर। यहाँ देखो चौबीस बचा सिर्फ, चौबीस एन हो गया और प्लस बारह गुणे चौबीस करोगे, बारह चौक अड़तालीस, बारह दूनी चौबीस, चार अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी हो जाएगा। अब इधर ले आओ, चार एन हो गया और यहाँ पे तीन सौ साठ दो सौ अट्ठासी, बारह उधर बहत्तर हो गया, तो चार से काटो, चार कम जा अठारह चौक बहत्तर, कितना हो गया अठारह। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन आया था सीजीएल में। कैसे करोगे आप, इसमें मान रख के भी कर सकते थे, आपको अगर आसान लगता है तो ये भी आप कर सकते हो। अच्छा ये इसलिए होता है कि कभी मान लीजिए कोई क्वेश्चन और हार्ड आ गया तो हम इस पर लगा सकते हैं, कभी क्वेश्चन फंसता नहीं है, आप करके देखना। N plus eighteen fifty two और ये है, और ये N plus two forty eight ये है, तो ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं, आप लगाते रहिएगा। चलिए बात करते हैं इसके बाद का क्वेश्चन, अच्छे से समझिए और पढ़िए क्या कह रहा है क्वेश्चन।
क्वेश्चन कह रहा है कि टेन वोमेन किसी वर्क को पूरा करने में इंग्लिश में पढ़ सकते हो। कुछ बच्चे कहते हैं सर इंग्लिश में आप नहीं पढ़ते हो, तो भाई पढ़ दे रहे हैं। लिखा है ten women take sixteen days to complete a work which can be completed by six man in eight days. Twelve men started working and after two days six man left and five women join them in how many days will the work will completed. Means ये कह रहा है कि टेन वोमेन्स जो हैं वो सिक्सटीन डेज में काम कर सकती हैं। तो आप इसको ऐसे लिखो, टेन वोमेन है, वोमेन कर दो और सिक्सटीन डेज में काम कर सकती हैं, सिक्सटीन कर लो। मतलब वर्क इनटू टाइम बराबर होता है, number of person into days बराबर वर्क होता है। उस हिसाब से टेन वोमेन सिक्सटीन कर लो, जिससे छः पुरुष आठ दिन में कर सकते हैं। इजकल टू कह सकते हो सिक्स मैन इंटू एट। ये कंडीशन यहाँ बनेगी आपकी। इसमें रेशियो क्या बनेगा, अगर आप सॉल्व करोगे तो एट से काट दो तो ये दो बार जाएगा, दो से काट दो तो तीन जाएगा। मतलब ten women is equal to आपका आएगा थ्री मैन। वोमेन की एफिशिएंसी थ्री है और मैन की एफिशिएंसी टेन है। इधर का मान इधर होता है और इसकी वैल्यू इधर होती है, है ना। मतलब थ्री और टेन आपका रेशियो बन गया। अब वर्क निकालना है, इसमें वापस पुट कर दो। वोमेन कितना है, थ्री है, तो आप पुट करो ten into three into sixteen कर लो आप, तो थर्टी हो जाएगा। थर्टी इंटू सिक्सटीन हो जाएगा फोर एट्टी। ऐसा मान लो कि ये चार सौ अस्सी हमें पेड़ लगवाने हैं, ऐसे समझ लो कि इतने हमें पेड़ लगवाने हैं चार सौ अस्सी, ये एक वर्क हो गया। अब कैसे होगा देखो, ये भी सीजीएल 2023 का सवाल है। यदि 12 पुरुषों ने कार्य करना शुरू किया और दो दिनों के बाद छः पुरुष चले गए, मतलब 12 पुरुषों ने दो दिन काम किया है, एक पुरुष काम करता है 10, देखो एक पुरुष काम करता है 10, 12 पुरुष करेंगे 120 और दो दिन में करेंगे 240। कितना करेंगे, 240 काम दो दिन में खत्म हो जाएगा। अब 480 में 240 जब खत्म हो जाएगा तो बचेगा 240। कितना बचेगा, 240। अब कहता है छः पुरुष जो है कार्य छोड़ दिए, 12 पुरुषों ने काम शुरू किया था और छः पुरुष अगर काम छोड़ देंगे बच्चों तो 12 में 6 गया, हमें लगता है 6 बचा, तो 6 पुरुष बचे और 5 महिलाएं, तो 6 पुरुष बचे तो एक पुरुष 10 काम करता है, 60 ये हो गए और प्लस कितनी महिलाएं काम कर रही हैं, 5 महिलाएं काम कर रही हैं, तो एक महिला 3 काम, तो 15 हो गया, तो ये हो गया 75 काम। 240 काम करना है, इसको 75 से भाग कर दो, 5 से काटो 15 हो जाएगा, फिर 5 से काटो 48 हो जाएगा, 3 से काटो 5 हो जाएगा, 3 से काटो 16 हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, तीन सही एक बटा पाँच आंसर हो जाएगा, तीन सही, या देखो सोलह बटा पाँच भी ऑप्शन है, मतलब ये भी आंसर हो सकता है सोलह बटा पाँच। बात समझ गए। तो ऐसे क्वेश्चन सीजीएल पूछता है और 2023 में बच्चों ऐसे क्वेश्चंस आए हैं। आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस करिए। 2024 का जो सीजीएल 2023 में सवाल आए हैं, 2024 में आप लोग मेहनत करिए और मेरा उम्मीद है कि आप सभी अच्छे नंबर लाओगे, है ना। अब देखो इसकी बात करते हैं।
एक कार्य को 25 दिन में पूरा कर सकता है, जबकि बी उसी कार्य को 30 दिन में पूरा कर, ये भी सीजल 2023 का सवाल है। एक कार्य को 25 दिन में पूरा कर सकता है, जबकि बी उसी कार्य को 30 दिन में पूरा कर सकता है। वे एकांतर दिन के आधार पर काम करते हैं, मतलब अल्टरनेटिव काम करते हैं, और ए शुरू करता है और ए और बी दोनों 5 दिन के लिए इस तरीके का पालन करते हैं और फिर एक काम छोड़ देता है। तो बी कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा? देखो थोड़ा सा लैंग्वेज इसमें चेंज हुआ है, तो ध्यान समझना। ये क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से समझना अच्छे से। देखो जैसे कह रहा है कि ए जो है काम कर सकता है 25 दिन में, अब ए हो गया 25 दिन में, उसके बाद कहता है बी उसी कार्य को 30 दिन में करता है, जो बी है वो उसी कार्य को 30 दिन में करता है, बी जो है उसी कार्य को 30 दिन में करता है। आप इसका एलसीएम ले लो तो इसका एलसीएम आएगा तुम्हारा 150। ये 150 काम मान लो, ये क्या है, ये कार्य है। 150 क्या है, कार्य है। जब अगर इसको भाग करते हैं इससे तो कितना आएगा, 6 आएगा। ये एफिशिएंसी हो गई, किसकी हो गई, इस ए की एफिशिएंसी हो गई। और जब 30 से काटेंगे, 150 को कट करेंगे तो 5 आएगा। ये बच्चों बी की एफिशिएंसी हो गई, किसकी हो गई, बी की एफिशिएंसी हो गई। इतना काम हो गया। अब कहता है वो एकांतर काम करते हैं, ए शुरू करता है। देखो 5 दिन में, अगर 5 दिन की बात करता है और ए शुरू करता है, ए बी ए बी, ऐसा सोचो ए, तो ए ने 3 दिन काम किया और डेज में ए करेगा तो ए का 3 दिन हो गया, तो छः तीन अठारह, अठारह काम ए करेगा और बी का 2 के दिन काम है तो पाँच दूनी दस ये हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, अठारह दस अट्ठाईस काम हो जाएगा। 5 दिन अल्टरनेट करते हैं, मीन्स आज ए ने किया, कल दो बी करेगा, फिर ए करेगा, फिर बी करेगा, मतलब 5 दिन में 3 दिन ए ने किया है तो 2 दिन बी ने बच्चों किया है, तो 3 दिन में कितना होगा, 18 होगा, या 2 दिन में 10 होगा, टोटल 28 हो जाएगा। वर्क कितना है, 150 है। इस 150 में जब हम 28 माइनस कर देंगे तो मेरा काम बचेगा 122। कितना बचेगा, 122 बचेगा। अब बोलता है एक काम छोड़ देता है, बी करेगा तो बी 5 के हिसाब से तो 122 बचा 5 हो गया, पाँच दूनी दस, दो पाँच दूनी दस, बाईस पंचे हो गया, दो बटा पाँच, बाईस सही दो बटा पाँच। ये सामने देखो ऑप्शन दिख रहा है और ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। कितना, 22 होगा, 24 होगा, पाँच दूनी दस, दो पाँच चौको बीस, चौबीस, कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा। ये 24 सही दो बटा पाँच, ये है ना, पाँच दो ही बचेगा। अब ये कॉन्सेप्ट है, फिर समझ लो, ए 25 है, बी 30 है, एलसीएम डेढ़ सौ हो गया, यहाँ एफिशिएंसी ए की 6 आ गई, बी की एफिशिएंसी 5 आ गई। दोनों अल्टरनेट वर्क करते हैं, मतलब 5 दिन में ए ने काम 3 दिन किया होगा और बी ने 2 दिन काम किया होगा। 3 दिन में कितना काम किया होगा, 6 3 18 हो गया, ये 2 दिन में 10 हो गया, 18 10 कितना हो गया, 28 हो गया। मतलब 28 वर्क जब कंप्लीट हो जाएगा 150 में तो बचेगा 122। तो 122 वर्क कौन करेगा, ये करेगा बी, और बी की एफिशिएंसी है 5, तो 122 अपॉन 5 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 24 फोर टू बाई फाइव।
हम लोग बात करते हैं इसके बाद का 44 क्वेश्चन, इसको पढ़ा जाए। ये वाला क्वेश्चन देखो ध्यान से समझो, कहता है ये 280 मीटर लंबी दीवार 72 परसेंट 21 डेज में बनाते हैं, तो 100 मीटर लंबी दीवार को 18 दिन में बनाने के लिए कितने व्यक्ति चाहिए। तो इस क्वेश्चन के लिए आपको इंग्लिश में पढ़ लो आप, 280 man long wall can be made by 72 man in 21 days, then 100 man 100 metre long wall can be made by how many man if it has to be completed in 18 days. तो इसका वही formula M one W one और डी वन, सबसे बढ़िया वही रख दो इसमें। तो पहले कितना है 280 मीटर लॉन्ग है, तो यहाँ बीच में लिखो 280 मीटर, है ना, इसको लिखो 280 मीटर ऐसे लिखो। और एम वन मतलब 72, यहाँ 72 कर दो, ये कर दो 72, और डी वन है 21, यहाँ कर दो 21। उसके बाद हमसे बोला 100 मीटर, तो यहाँ लिख लो 100 मीटर नीचे, और 18 डेज, यहाँ 18 डेज कर लो, और कितने परसेंट चाहिए यहाँ पर एक्स मान लो। उसके बाद आप इसको इंटू करना शुरू करो, ये इस तरह इंटू जाएगा, ऐसे आता है। तो मुझे लगता है आप समझ में आ गया होगा, इसका जीरो कैंसिल हो जाएगा ऐसे, इसको 3 से काट दो 6 हो जाएगा, 7 हो जाएगा, इसको और काट दो 5 हो जाएगा, ये 14 हो जाएगा, है ना। तो इंटू करोगे अगर ध्यान से तो देखो 72 इंटू फाइव इंटू सेवन जाएगा एक लाइन में, और x into fourteen into six जाएगा एक लाइन में। तो जब सॉल्व करोगे 7 से काटो 2, 12 से काटो 6, ये हो जाएगा, तो x is equal to हो जाएगा तुम्हारा 30, कितना हो जाएगा 30। और ये देखो ए ऑप्शन सामने रखा हुआ है 30, है ना। तो वही एम वन डी वन से आप इसको ऐसे भी एम वन डी वन भी लगा सकते हो, M one D one upon W one, इसमें भी रख करके आप कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो, जो आपको आसान लगे उससे आप करिएगा, उसे ज़्यादा आसान यही होता है। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो जरा ध्यान से, कहता है दो पुरुष और सात महिलाएँ किसी कार्य को 28 दिन में पूरा कर सकते हैं। अब देखो ये अथवा वाला है और वाला कंडीशन है, और जब अथवा वाली कंडीशन हम करते हैं बात, अथवा की कंडीशन जब कहते हैं तो ध्यान समझना, टू मेन एंड दो पुरुष अथवा नहीं एंड वाला है, दो कंडीशन होती हैं, अथवा एक एंड वाली होती है, ये दो कंडीशन होती हैं, इन्हीं की हम लोग बात करने वाले हैं। तो पहले एंड वाली बात कर रहा है, करा कि टू मैन ऐसे लिख लो, प्लस लगा दो, एंड का मतलब प्लस होता है, लगा लो, और सेवन वोमेन कह दो, तो ये वर्क कर रहे हैं कितने दिन में, 28 कर रहे हैं। ये पूरा कार्य हो गया। नंबर ऑफ पर्सन, यहाँ जो स्टेटमेंट चलता है वो ये चलता है कि number of person, number of person into number of days, number of days is equal to होता है वर्क। ये यहाँ पर कॉन्सेप्ट चलता है।
तो हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद दूसरा स्टेटमेंट जो बोल रहा है six man plus sixteen women बोला है, तो इसको उठा के बोला है इलेवन डेज, तो हम इलेवन कर लेंगे यहाँ पे। अब देखो कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर यही मल्टीप्लाई कर लो, ट्वेंटी एट टू जा कितना होता है, फिफ्टी सिक्स होता है, छप्पन होता है, इलेवन इंटू सिक्स होता है सिक्सटी सिक्स, तो टेन मैन डिफरेंस कितना आया, टेन मैन, ये फिफ्टी सिक्स हुआ और ये सिक्सटी सिक्स हुआ, फिफ्टी सिक्स और सिक्सटी सिक्स में टेन का डिफरेंस होता है। Is equal to इसको जब इंटू करोगे सात आठ छप्पन, सात चौदह, एक सौ छियानवे आएगा, पाँच, और यहाँ देखो ग्यारह छः छाछठ, ग्यारह कम ग्यारह छः सत्रह, एक सौ छिहत्तर यहाँ आएगा, तो बीस यहाँ आएगा, ट्वेंटी वोमेन। तो रेशियो बना आपका, मैन की एफिशिएंसी दो आ गई, वोमेन की एक आ गई। अब जब वर्क हम निकालेंगे यहाँ पर, जब यहाँ पर हम वर्क निकालेंगे तो वर्क जब निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, देखो ध्यान से, ये इसमें पुट कर देंगे तो टू मैन की एफिशिएंसी टू है, चार हो जाएगा यहाँ पे, सेवन इंटू वन हो जाएगा, सात चार ग्यारह हो जाएगा, इंटू ट्वेंटी एट हो जाएगा, तो ग्यारह इंटू ट्वेंटी एट, ये पूरा काम हो जाएगा। अब इसी काम को कौन करेगा, इस काम को कौन करेगा, इसको कराना मुझे है सेवन मैन उसी कार्य को, तो एक मैन कितना कर रहा दो, तो seven man into two efficiency लगा दो, तो सात चौक अट्ठाईस, ये दो, तो आ जाएगा बाईस दिन, कितना आ जाएगा बाईस, ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये वाला बाईस। मतलब सिर्फ आपको इंटू करना है, इंटू करके आपको रेशियो बनाना है, रेशियो बना के एफिशिएंसी आ जाएगी, और जैसे एफिशिएंसी आए इसमें पुट कर दो, किसमें पुट कर दो, इसमें पुट कर दो, तो आपका वर्क आ जाएगा। और जब वर्क आ जाएगा तो आप जिससे काम करवाना है सेवन मैन से कराना है, तो सेवन मैन से आप एफिशिएंसी से इंटू करके आप उसको डिवाइड कर सकते हो। चलो अब ये क्वेश्चन देखो, इसमें अथवा वाला है और वाला कंडीशन है, और लिखा है मात्र पाँच सेकंड में। गूगल से हमने क्वेश्चन कॉपी किया है क्योंकि ये सब अच्छे से क्वेश्चंस हैं, है ना। देखो कैसे होगा, तो फोर मैन, कुछ क्वेश्चंस नेट से लिए हैं जो पेपर में पूछे गए हैं। देखो फोर मैन और एट वोमेन और ट्वेल्व बच्चे, इनकी बात कर रहा है, अथवा और फिफ्टीन डेज में कर सकते हैं, इतनी कहानी है। अब ध्यान रखना, अगर अथवा की कंडीशन जब होती है, जिनके बीच अथवा लगा होता है, आप उन सब का एलसीएम ले लिया करो, जिनके बीच अथवा लगा होता है। तरीका हमसे सीखो, क्वेश्चन कहीं का हो। तो एलसीएम कितना आएगा इसका, चौबीस आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा, यहाँ पे आएगा सिक्स, चौबीस को चार से काटो, आठ से काटो, तीन आएगा, यहाँ पर दो आएगा। तो अब वर्क कैसे निकलेगा, तो वर्क होता है एलसीएम, जो हम एलसीएम लेते हैं into number of days, LCM into number of days होता है। एलसीएम आया है 24 और नंबर ऑफ डेज है 15, तो ये आपका वर्क हो गया। अब हमें किससे करवाना है, one man, one women and one child से कराना है, तो ये एक एक की क्षमता आती है, ये जो आती है ये सिंगल की आती है, तो छः तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह से भाग कर दो इसे, तो पंद्रह चौको साठ, तीन सौ साठ बटा ग्यारह, तो आपका ग्यारह तिया तैंतीस, ये वाला ऑप्शन बैठ जाएगा, बत्तीस सही आठ बटा ग्यारह। बस समझ गए। वैसे इसमें पाँच सेकंड लिखा भी था, मुझे लगता नहीं कि कोई जो लिखा होगा वो पाँच सेकंड में किया होगा, है ना, वो लिखा जाता है सिर्फ ऐसे यूट्यूब के लिए। लेकिन अगर देखा जाए तो पाँच सेकंड में तो खाली चार, आठ और बारह का एलसीएम भी आ जाएगा, इससे तेज़ थोड़ा हो सकता है। अब इतना चौबीस लिखने में ही पाँच सेकंड हो जाएगा, चार छंग चौबीस, इतना झूठ भी नहीं चलता है। छः तीन दो है ना, क्योंकि ये मैंने गूगल पे देखा था, लिखा है पाँच सेकंड में, लेकिन पाँच सेकंड में तो ये लिखा भी नहीं जा सकता, क्योंकि चार, आठ और बारह का एलसीएम ही लेने में आपको एक, दो, तीन सेकंड इतना नहीं है ना। हाँ ये कह सकते हैं कि हाँ पंद्रह से बीस सेकंड में उत्तर आ जाएगा, पंद्रह सेकंड लगेगा। चार, आठ, बारह का एलसीएम चौबीस हुआ, छः हुआ, तीन हुआ, दो हुआ, छः, तीन, नौ, दो, ग्यारह, ग्यारह से काटा चौबीस, अब चौबीस गुणे इतना लिखने में यार हो जाएगा ग्यारह, इतना लिखने में तीन सेकंड हो जाएगा। ठीक है, कोई बात नहीं, फिलहाल आप लगाइएगा और मज़ा लीजिए इस क्वेश्चन में। अब देखो ये क्वेश्चन कह रहा है अथवा करके, इसमें भी लिखा था बेस्ट ट्रिक लिखा था, लेकिन कोई बात नहीं। चार मैन है, फोर अथवा फोर मैन है और एट वोमेन है, ये टेन डेज में कहता है। तो सिक्स मैन एंड बोला है टेन वोमेन, कह रहा कितने दिन में करेगा ये पूछ रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस फोर एट का एलसीएम ले लेंगे, तो एलसीएम कितना आएगा, एट आएगा, और यहाँ जब डिवाइड करोगे तो टू आएगा, और यहाँ कितना आएगा, वन आएगा, तो एट इंटू टेन हो जाएगा। ये वर्क होगा। वर्क क्या होता है, जो एलसीएम होता है इंटू नंबर ऑफ डेज होता है, उसे हम वर्क कहते हैं। उसी कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे, टेन सिक्स मैन और टेन वोमेन। तो एक महिला आदमी कितना काम कर रहा, दो, तो छः कितना करेंगे, बारह। एक महिला कितना काम कर रही है, एक, और दस महिलाएं, तो बाईस हो जाएगा, तो अस्सी बटा बाईस हो जाएगा, दो से काटो ग्यारह, चालीस हो जाएगा, ग्यारह से काटो ग्यारह तीन तैंतीस, तीन सही सात बटा ग्यारह, थ्री होर सेवन बाई इलेवन, ये कंप्लीट हो जाएगा पूरा। मतलब अथवा के केस में आप एलसीएम ले लिया करो, LCM into number of days work होता है। इसका एक धांसू ट्रिक और होती है, दस दिन है और सिक्स मैन है, टेन वोमेन है, ये पूछा है, तो आप इसको सब गुणा कर लिया करो, चार गुणे आठ, वैसे इसी इसी पर अप्लाई होता है, बाकी पे नहीं। क्रॉस दस चालीस हो गया, ये अड़तालीस हो गया, कितना अंतर हुआ, चालीस और अड़तालीस, कितना हो गया, अट्ठासी, कितना हो गया, अट्ठासी हो गया। आठ से काटो ग्यारह, वही चालीस बटा ग्यारह, क्रॉस अंतर करके प्लस कर दो, चालीस और अड़तालीस अट्ठासी, है ना, और इसका इंटू करते हैं पूरा ऊपर का, यही सही होता है क्योंकि ज़्यादा होते हैं तो भी एलसीएम से हो जाता है। चलो ये भी अथवा ट्रिक सबसे तेज़, और देखें ट्रिक सबसे तेज़, तो यहाँ पे भी बारह है, अठारह है, तो बारह अठारह, बारह मैन हैं, एटीन वोमेन हैं और फोर्टीन डेज में कर सकता है। हमसे एट मैन और सिक्सटीन वोमेन पूछा है, तो आप वही लगाओ जो अभी बताया मैंने। इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। यहाँ कितना आएगा तीन, यहाँ कितना आएगा दो। तो आप छत्तीस, थर्टी सिक्स इंटू फोर्टीन कर लीजिए और यहाँ एट है तो चौबीस हो गया और सोलह दूनी बत्तीस हो गया। चौबीस और प्लस बत्तीस कर लीजिए तो थर्टी सिक्स इंटू फोर्टीन अपान चार दो छः, तीन दो पाँच, छप्पन हो जाएगा। चौदह चक्कू छप्पन, चार नौ छत्तीस, कितना आंसर आएगा? नाइन आंसर आ जाएगा। क्या करोगे? वही तरीका है। अथवा के केस में क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं, एलसीएम इंटू टाइम वर्क होता है और फिर जो हमसे पूछा है उसकी एफिशिएंसी कैसे निकलेगी, इसी एलसीएम को इसे डिवाइड कर दो, एफिशिएंसी मैन की आ जाएगी। इसको इससे डिवाइड कर दो, एफिशिएंसी वोमेन की आ जाएगी। और जिससे बोला है एट मैन बोला है तो मैन बोला है तो एट थ्री का इंटू हो जाएगा और वोमेन बोला है तो सिक्सटीन इंटू टू हो जाएगा। ऐड करके इसको आप डिवाइड करेंगे तुरंत आपका नाइन आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चंस हैं आपके इंपॉर्टेंट। जैसे ये देखो खतरनाक ट्रिक है ना, इसमें भी आप वही लगा सकते हो कि मैन वही एम डब्ल्यू और डी। कैसे 124 दिन में पूरा करने का ठेका लिया, 120 आदमी लगाया, कुल 124 दिन का ठेका है, 124 दिन का ठेका है, 124 काम नहीं होता है, ये पूरा दिन है। तो 120 दिन हुआ है, चौंस 120 व्यक्ति रखे और चौंसठ दिन काम बीता और दो तिहाई काम हुआ। ऐसे लिखो मान इसमें से। अब कहता हुआ कितने कर्मचारियों को कार से निकाल दे, निकाल दे मतलब 120 माइनस एक्स कर दो, यहाँ पर वन थर्ड काम बचा है। 124 दिन में चाहिए, 64 हो चुका है, मतलब 60 डेज और चाहिए। टोटल 124 है, 64 पहले हो चुका है तो बच्चों बचा 60 है ना। अब ये आप इस तरह सॉल्व करो, आप इस तरह। तो हमने कहा था कि जो आसान इसमें है, जो जिससे काट रहा काट दो, यहाँ 15 आएगा, यहाँ 4 से काटोगे तो 16 आएगा, ऐसे कट गया, तीन तीन कट गया, बात समझ गए। और ये इस लाइन पे 120 है, इस लाइन पे 15 है, तो 15 से यहाँ 8 काट दिया, 15 आठ एक सौ। ध्यान से काटना, एक लाइन पे ना होना चाहिए, दूसरी लाइन वाले को काट सकते हो, ये ध्यान रखना। तो 8 इंटू सोलह हो गया, ये आठ इंटू ये आठ इंटू सोलह हो गया, is equal to one twenty minus x is equal to into two हो जाएगा, तो इसको 4 हो जाएगा, ये चौंसठ हो गया बराबर एक सौ बीस माइनस एक्स, तो यहाँ से एक्स बराबर आएगा तुम्हारा लगभग 120 में से चौंसठ घटाओगे तो आएगा कितना, 120 में से चौंसठ घटाओ तो 6 इधर आया, 11 में छः पाँच छप्पन आया, कितना आया? 56 आ जाएगा, कितना आ जाएगा? 56, मतलब 56 आदमी को वो निकालेगा। क्लियर है? तो ऐसे क्वेश्चंस लगाओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिससे आपका सिलेक्शन हो सके। अब देखो ये दो आदमी 1.2, ये मैंने आपको होमवर्क दिया था कल के वीडियो में, अब हम उसकी बात करेंगे। कल का सवाल था, कैसे लगेगा देखो ध्यान से कि ए और बी, बोला है ए और बी ये कोई काम कर सकते वन बाई फोर काम कर सकते वन पॉइंट टू डेज में, तो पूरा काम करेंगे फोर पॉइंट एट डेज में। ऐसे समझो। अब इसको हम दशमलव हटा के नीचे दस कर लेंगे तो ट्वेंटी फोर अपान फाइव आ जाएगा। चूँकि ये टाइम है इसलिए हम इसको एफिशिएंसी कह देंगे टोटल। किसकी एफिशिएंसी? ए प्लस बी की। ध्यान समझना, और ये वर्क हो जाएगा पूरा। अब ध्यान से समझना, हम यहाँ पर एफिशिएंसी एज्यूम कर लेंगे। इसको हम अगर थ्री मान लेते हैं ए को, बी को टू मान लेते हैं, तो क्वेश्चन कह रहा है कि जो है ए द्वारा कार्य पूरा करने में लगे समय का एक तिहाई। अगर ए कितना समय लेगा, तीन क्षमता है, चौबीस काम है तो आठ लेगा काम। आठ का एक तिहाई करोगे पॉइंट आएगा, इसको छोड़ दो। इधर दो मान लो, इधर तीन मान लो। अब ये कितना काम करेगा, बारह दिन लगेगा। बी कहता है कि बी कार्य को उतने दिन करता है जो ए द्वारा काम पूरा करने लगे समय एक तिहाई है, तो ए की क्षमता हमने दो माना तो बारह काम आया, बारह का एक तिहाई कितना हो गया, चार हो गया। तो बारह चार बी कितना काम करेगा, तीन करेगा। ये बी की क्षमता तीन है तो तीन के हिसाब से कितना काम किया, बारह किया। ये बी ने काम किया। अब कहता है कि जो है फिर उतने दिन काम करता है कौन, ए। बी जो समय लगाता है उसका वन बाई टू, तो बी कितना लगाएगा, आठ, तो उसका वन बाई टू कितना हुआ, चार, तो चार दूनी आठ काम हो गया। तो काम कितना हो गया, दोनों मिला के बीस हो गया। ये बीस काम किसका, चौबीस का, ये फाइव बाई सिक्स है, मतलब कंडीशन क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। तो दो काम कितना हो जाता है, फाइव बाई सिक्स हो जाता है। ये लिखा हुआ है कि कार्य फाइव बाई सिक्स हो जाता है। तो हमने क्या किया, यहाँ दो और तीन और तीन और दो एफिशिएंसी लेके तोड़ दिया, हिट एंड ट्रायल लगा दिया। इसी को ट्रिक कहते हैं hit and trial. High level सवाल जो होता है वो अधिकतर हम लोग हिट एंड ट्रायल्स लगाते हैं। आपने देखा होगा ऐसे क्वेश्चंस बाई ऑप्शन तुरंत ही हिट हो जाते हैं। बड़ा सवाल हम बहुत छोटा कर देते हैं, छोटे सवाल तो छोटे ही होते हैं। अब यहाँ पे one by four one point two days बोला, फोर पॉइंट एट कर दिया, इसको ट्वेंटी फोर अपान फाइव कह सकते हो, ट्वेंटी फोर है यहाँ। अब हम फाइव को वन फोर में तो तोड़ नहीं सकते, क्योंकि वन फोर में तोड़ोगे तो उसका कंडीशन सेटिस्फाई क्यों नहीं करेगी, क्योंकि वन बाई थ्री डेज है ना, तो चौबीस का आठ हो जाएगा, उसी का सोलह काम हो जाएगा। तो हमें चाहिए four by five by six काम चाहिए, मतलब बीस काम, छः की वैल्यू चौबीस है, मतलब बीस काम मुझे कराने हैं, बीस काम कराने हैं। तो दो और तीन के हिसाब से, दो के हिसाब से देखो तो ये बारह दिन लगा रहा है, उसका वन थर्ड कितना हुआ चार, तीन के हिसाब से काम करेगा तो बारह करेगा, इसका समय लगेगा आठ, उसका वन बाई टू होगा चार, और दो एफिशिएंसी एक ही है तो चार दूनी आठ, तो बारह आठ कितना हो गया बीस, बीस बटा चौबीस। इसको आप बार बार ट्राई करिएगा। ये आपके थे important question time and work के। अभी एक क्लास हम और लेंगे टाइम एंड वर्क की, फिर पाइप एंड सिस्टम आपको पढ़ा देंगे। ये कॉन्सेप्ट और एक टॉपिक जो भी हम आपको बता रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। रिवीजन करते रहिए और वीडियो को, इस सेशन को शेयर करते रहिए। Thank you.